Study I Q I S अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
5 अगस्त 2019 की वो तारीख थी जिस दिन भारत सरकार ने अनाउंस किया कि इंडिया से Article 370, 370 आर्टिकल अब रिवोक किया जाएगा, जिसका मतलब है कश्मीर के पास एक स्पेशल स्टेटस होता था जहां पे कश्मीर के सिटीजन्स को कश्मीर के अंदर कुछ वेरियस प्रोविजंस के तहत एक्सक्लूसिव राइट्स मिलते थे, जैसे कि सिर्फ कश्मीर के लोग ही प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं और बेच सकते हैं जम्मू कश्मीर के अंदर। कुछ विशेष अधिकार मिले थे। क्रिमिनल लॉ भी इनका अलग था जिसको रणबीर पीनल कोड कहा जाता था। इंडिया का आईपीसी यहां पर एप्लीकेबल नहीं था। मतलब बेसिकली एक स्पेशल स्टेटस था जो कि जम्मू कश्मीर को दिया गया था। जम्मू कश्मीर की जो विधानसभा थी उसके पास बहुत ज्यादा पावर थी जम्मू कश्मीर के लिए लॉ बनाने की, और हमारे देश के इंडिया के कई सारे लॉज जम्मू कश्मीर पे एप्लीकेबल नहीं होते थे जो कि होने चाहिए किसी भी एक नॉर्मल इंडियन टेरिटरी के तहत। इसीलिए Article 370 कश्मीर को इंडिया के साथ जुदा करता था, अलग रखता था। यह अकेला इकलौता ऐसा प्रोविजन था, और एक आर्टिकल 35 ए भी था जम्मू कश्मीर के कॉन्स्टिट्यूशन का, जिसके तहत जम्मू कश्मीर कभी इंडिया में पूरी तरह मर्ज ही नहीं हो पाया था। बट उस Article 370 को 2019 में सरकार ने एब्रोगेट किया, खत्म किया, और उस एब्रोगेशन पर, उसको खत्म करने पर ही सुप्रीम कोर्ट के अंदर कई सारे लोगों ने पिटीशन डाली, जिसमें से one of the petitioners were IAS officer Shah Faesal. कई सारे पिटिशनर थे जिन्होंने पिटीशन डाली थी, जिसमें से एक Shah Faesal थे, IAS Officer जम्मू कश्मीर कैडर के हैं ये, रैंक 1 थे ये जिस साल इनका सिलेक्शन हुआ था। बहुत ही एजुकेटेड, बहुत ही लर्नेड और बहुत ही ईमानदार छवि है इनकी। इन्होंने पिटीशन डाला था। अब जब इन्होंने ट्वीट किया है और एक न्यूज एजेंसी के साथ जब ये इंटरव्यू दे रहे थे तो इन्होंने कहा कि अब वो Article 370 is a thing of the past, अब वो बीत चुकी है, वो बात चली जा चुकी है। अब गंगा और झेलम दोनों नदियां एक साथ मर्ज हो गई हैं। अब आप सोचेंगे ये प्रैक्टिकली पॉसिबल कैसे है? झेलम तो यहां पर जम्मू कश्मीर में आपको देखने मिलेगी जो जम्मू कश्मीर से पास होती है, गंगा तो आपको ईस्टर्न साइड देखने मिलती है इंडिया के, तो ये दोनों मर्ज कैसे हो सकते हैं? बात यह है कि इंडिया जो इंडियन ओशन रीजन के अंदर आपको इतना बड़ा लैंडमास देखने मिलता है, इनके कहने का तात्पर्य है कि अब देश वास्तव में यूनाइट हो चुका है। हमारे देश में जो भी प्रोविजन थे Article 370, आर्टिकल 35 ए, जो जम्मू कश्मीर के सिटीजन्स को इंडिया के बाकी सिटीजन से अलग करते थे, वो प्रोविजन खत्म हो चुके हैं और उसके बारे में अब सोचने का, उस पर अब बात करने का कोई फायदा नहीं है। मैं अगर इसी बात को बताऊं कि 2019 में सरकार का जो डिसीजन था कि जम्मू कश्मीर एक अलग यूनियन टेरिटरी बन जाएगा, स्टेट से यूनियन टेरिटरी बना दिया गया था। अब इस प्रोसेस के अंदर, मतलब 1947 में हम आजाद हो गए थे और 1947 से लेकर आज 2019 तक इतना समय क्यों लगा, आप ये सोच रहे होंगे।
सबसे बड़ा रीजन ये था कि 2019 के अंदर जम्मू कश्मीर में कोई भी इलेक्टेड गवर्नमेंट नहीं थी, मतलब विधानसभा उस टाइम पर थी नहीं, और एक प्रोविजन के तहत विधानसभा के पास जो पावर होंगी वो एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के तरीके से ही होंगी, संविधान सभा के तौर पे, जो जम्मू कश्मीर के संविधान के अंदर कोई भी चेंज कर सकता है। तो Article 370 इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन जो जम्मू कश्मीर का एक अग्रीमेंट था, जिसमें जम्मू कश्मीर के राजा महाराजा हरि सिंह ने भारत सरकार के साथ ये इंस्ट्रूमेंट साइन किया था, एक अग्रीमेंट साइन किया था, जिससे इंडिया में जम्मू कश्मीर का मर्जर हुआ। उसके बाद Article 370 बनाया गया, जिससे जम्मू कश्मीर को एग्जेम्प्ट किया गया था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के कई सारे प्रोविजंस के तौर पे, और एक स्पेशल प्रोविजन बनाकर कुछ विशेष शक्तियां दी थी, but it was a temporary provision. अक्टूबर 17 उन्नीस सौ उनचास को जब ये लाया गया था तो एक टेम्पररी प्रोविजन के तहत लाया गया था, जिससे जम्मू कश्मीर को खुद का एक अपना संविधान मिल सका, अपनी एक विधानसभा मिल सकी, जो कि इंडिया की टेरिटरी के ऊपर अप्लाई होगा, ऐसा कहा गया उस Article 370 के तहत। Article 370 को जब 2019 में सरकार ने हटाया, तब Shah Faesal जी और कई सारे लोगों ने पिटिशन डाली सुप्रीम कोर्ट में, बट उस केस को लिया नहीं गया था, it was not taken up. कई सालों तक यही प्रयास चलता रहा कि इस पिटिशन पे चर्चा हो, जैसे ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने रिव्यू किया, जैसे कि राम मंदिर केस के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने रिव्यू किया, ऐसे ही Article 370 पर भी रिव्यू होना चाहिए, क्योंकि इसको किसने पास किया था? हमारे देश के पार्लियामेंट के एक लॉ के द्वारा 2019 में पास हुआ था। जम्मू कश्मीर में कोई भी कानून जम्मू कश्मीर की विधानसभा के द्वारा पास होना चाहिए और विधानसभा को ही एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी माना जाना चाहिए। ऐसी बात, ऐसा provision as per the law सही बैठती है, बट विधानसभा उस टाइम पे थी ही नहीं जम्मू कश्मीर में, प्रेसिडेंट रूल लगा हुआ था और राष्ट्रपति शासन के दौरान उस स्टेट पर कानून बनाने की पावर पार्लियामेंट की होती है। पार्लियामेंट ने कानून बना दिया, Article 370 को स्क्रैप कर दिया। इसी बात पर पिटीशन डाली गई थी। Shah Faesal जी भी उन पिटिशनर्स में से एक थे, अब उन्होंने अपनी पिटीशन वापस ले ली है। Shah Faesal वही IAS Officer हैं जिन्होंने रिजाइन कर दिया था अपनी जॉब से 2019 जनवरी के महीने में, और वापस से इन्होंने रिजॉइन किया जम्मू कश्मीर के अंदर IAS Officer की पोस्ट को। क्यों? क्योंकि सरकार ने कभी भी इनका रेजिग्नेशन एक्सेप्ट ही नहीं किया था, इसलिए इनको रीइंस्टेट कर दिया और वापस ये अपने पोस्ट पे बरकरार रहे। इन्होंने खुद की एक पॉलिटिकल पार्टी भी बनाई थी जम्मू कश्मीर पीपल्स मूवमेंट के नाम से, और जम्मू कश्मीर पीपल्स मूवमेंट से ही ये अपने आप को रिजाइन देकर, अपने रेजिग्नेशन को देकर अपने वापस करियर में, IAS Officer के करियर में एज अ ब्यूरोक्रेट चले गए।
तो इन्होंने कहा है Article 370 for me and many Kashmiris like me is a thing of the past, कि अब ये बात बीत चुकी है, अब ये पुरानी बात हो चुकी है, अब देश यूनाइट हो चुका है और अब वापस जाने का कोई रास्ता नहीं है, बल्कि अब आगे ही चलना है, ऐसा Shah Faesal जी के द्वारा कहा गया। और कई सारे कश्मीर के लोगों की भी यही राय है। हाँ, लोग इस बात से नाखुश हैं कि उनसे पूछा नहीं गया, उनके नेताओं से पूछा नहीं गया जब जम्मू कश्मीर में ऐसा चेंज हुआ था और कोई प्लेबिसाइट, कोई रेफरेंडम, कोई वोटिंग कुछ नहीं हुई। लोग, कुछ लोग इस बात से भी नाखुश है, जिस वजह से आज भी जम्मू कश्मीर के अंदर इंसर्जेंसी, आज भी जम्मू कश्मीर के अंदर टेररिज्म, आतंकवाद जैसी प्रॉब्लम आपको देखने मिलती है। बट मैं ये कहना चाहूंगा कि जम्मू कश्मीर में रहने वाले लोगों को एक नई शुरुआत, एक नया आगाज, एक नई बुनियाद रखनी चाहिए अपने स्टेट की, ताकि विकास के रास्ते पे जम्मू कश्मीर जा सके। जम्मू कश्मीर में कुछ समय पहले लिथियम के डिपॉजिट्स मिले थे। सरकार जम्मू कश्मीर के अंदर एग्रीकल्चर में काफी डेवलपमेंट करना चाहती है। एरोमेटिक प्लांट्स, वो पौधे जिनसे खुशबू आती है ना, जैसे जैस्मिन हो गया, जैसे लेवेंडर हो गया, उन पौधों को बहुत बड़े स्केल पे उगाएगी। जो वेजिटेबल्स एंड फ्रूट प्लांटेशन है, फल उगते हैं, जो केसर उगती है, उसको मैसिवली बढ़ावा दिया जा रहा है। लैंड रिफॉर्म्स किए जा रहे हैं। बहुत सारे ऐसे प्रावधान हैं और खासतौर पे जम्मू कश्मीर की महिलाओं के लिए, फीमेल्स के लिए भी रिफॉर्म्स किए जा रहे हैं ताकि उनको भी उनके जायज अधिकार मिल सके। बट अभी फिलहाल सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने इस पिटीशन को ले लिया है। जुलाई 11 से इसकी सुनवाई शुरू होगी, जहां पे सुप्रीम कोर्ट के 5 जज की बेंच, 5 सुप्रीम कोर्ट के जज जिनमें, जिसमें आपके chief justice of India D Y Chandrachud ji भी हैं, वो इस बेंच में बैठेंगे और सुनवाई करेंगे कि ये जो जम्मू कश्मीर में Article 370 का एब्रोगेशन हुआ था, जिसमें जम्मू कश्मीर अलग यूटी बन गया, यूनियन टेरिटरी बन गया, जिसमें सेंटर गवर्नमेंट अब उसे कंट्रोल कर रही है और लद्दाख एक अलग यूनियन टेरिटरी बन गया, इसको गलत डिक्लेयर किया जाए या सही डिक्लेयर किया जाए, इस पर फैसला सुप्रीम कोर्ट देगा। सुप्रीम कोर्ट इसका इन्वेस्टिगेशन शुरू कर रहा है 11 जुलाई से। ये सारे जजेस रहेंगे, D Y Chandrachud ji, Sanjay Kaul ji, Sanjiv Khanna, B R Gavai ji and Suryakant. ये सारे 5 जजेस टोटल इस वर्डिक्ट को देंगे और इस पर पूरी सुनवाई शुरू होगी। अब समय काफी लग सकता है सुनवाई पे, बट हमें यह मान लेना चाहिए कि अब Article 370 एक परमानेंट प्रोविजन के तौर पे नहीं रहेगा। It was a temporary provision, उसको अब खत्म कर चुके हैं और अब जम्मू कश्मीर को आगे डेवलपमेंट के रास्ते पे ले जाने के लिए और ज्यादा एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स लाने की जरूरत है। आशा करता हूं ये बात आपको समझ आई होगी। ये Shah Faesal जी के द्वारा भी यही संदेश दिया गया है कि अब गंगा और झेलम एक साथ मिल चुके हैं, अब कोई पॉइंट नहीं है डिस्कस करने का कि क्यों Article 370 हटाया गया, क्या था, जो हुआ सो हुआ। आगे बढ़ते हैं। 2020 की बात है, 5 जज की कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने मना कर दिया था कि एक बड़ी 7 जजेस की बेंच को यह पिटीशन आगे भेजी जाए, मतलब रिव्यू किया जाए ज्यादा जजेस की बेंच के द्वारा, 5 से भले तो 7 होते हैं ना, इस चीज को सिरे से नकार दिया था हमारे सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने कि वो जाकर चेक करें कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी सरकार के द्वारा जो Article 370 हटाया गया है, इस चीज को चेक करने के लिए सिरे से नकार दिया था, मना कर दिया गया था कि और कोई बड़ी बेंच को देने का फायदा नहीं है। इसीलिए अब वापस एक 5 जज बेंच इस पर रिव्यू करेगी, इस पिटीशन को ध्यान देगी और देखेगी।
क्या है लोगों का कहना, लोगों से इंडिविजुअल से बात की जाएगी, लॉयर्स, एक्टिविस्ट, पॉलिटिशियन, अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज के लीडर्स के द्वारा जो पिटीशन डाली गई है उनकी बातें सुनी जाएंगी, क्योंकि वो चैलेंज करना चाहते हैं। क्या रीजन है चैलेंज करना चाहते हैं पार्लियामेंट के वो 2019 के लॉ को जिसने जम्मू कश्मीर में Article 370 खत्म किया और रीऑर्गेनाइजेशन किया जम्मू कश्मीर का। तो इस चीज का रिव्यू होगा, देखते हैं क्या फैसला निकलता है। आशा करता हूं आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ आया होगा। वसु कटारा studyiq ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है जिसपे आप आ सकते हैं, जुड़ सकते हैं हमारे साथ। Vasu dot Katara at the rate study I Q dot com मेरी ईमेल आईडी है और मैं इंस्टाग्राम पर वसु डॉट कटारा के नाम से अवेलेबल हूं। आप प्रीलिम्स टू इंटरव्यू बैच में जुड़कर कंप्लीट यूपीएससी प्रिपरेशन कर सकते हैं हमारे साथ। लाइव बैचेस में रिकॉर्डिंग्स आपको मिलेंगी। अगर आप कॉलेज जाते हैं, जॉब करते हैं तो बहुत हेल्पफुल होंगी। बुक्स आपको दी जाएंगी, प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज और मेंस की टेस्ट सीरीज भी मिलेगी, जो अलग से खरीदने जाओगे तो वही इट इज वेरी एक्सपेंसिव। ये सब 29,999 में अवेलेबल है। आपको बुक्स भी इसमें दी जा रही है, इसमें प्रीलिम्स और मेंस टेस्ट सीरीज भी है, लाइव क्लास रिकॉर्डेड लेक्चर्स के साथ, और मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम है 2024 में जो बच्चे प्रीलिम्स क्लियर करते हैं उनके लिए। आप बस एडमिशन के टाइम पे Vasu live admission discount code use करिए। आप हमारे काउंसलर से बात करते हैं studyiq के, तो Vasu live admission discount code use करिए। 10 जुलाई 2023 से बैच शुरू हो रहा है सुबह 8 बजे, तो जल्दी एडमिशन लीजिएगा और टाइम पे क्लासेस ज्वाइन करिएगा। ऑप्शनल्स भी अवेलेबल है, Vasu live admission discount code use करके इन ऑप्शनल्स में एडमिशन ले सकते हैं। आप 2025 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तब भी आप Vasu live admission discount code use करके मैक्सिमम डिस्काउंट और मेरी पर्सनलाइज्ड गाइडेंस यूपीएससी प्रिपरेशन में जो का, जो कि आपको बहुत मदद कर सकती है, मार्गदर्शन दे सकती है और गाइड कर सकती है कि कैसे प्रिपेयर करें। हमारे एनसीईआरटी बैचेस भी अवेलेबल है, 1499 का बैच अवेलेबल है। Vasu live admission discount code use करके आप इसको भी डाउन-, इस, इसका भी फायदा ले सकते हैं, बहुत अफोर्डेबल फीस में अवेलेबल होगा। थैंक यू इस सेशन को देखने के लिए। आप जरूर मुझसे बातचीत कर सकते हैं एंड पीडीएफ के लिए Vasu Katara studyiq is the Telegram group, यहाँ पे आके डाउनलोड कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।
studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।